इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Axiom Giloye घनवटी टैबलेट एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर हैं, कोशिकाओं को स्वस्थ रखती हैं, प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ाती हैं। इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटी आर्थराइटिक गुण होते हैं। चिकनगुनिया, सामान्य कमजोरी, डेंगू बुखार, त्वचा और मूत्र संक्रमण, दुर्बलता और बुखार के इलाज में मदद करता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पाचन में सुधार करने में अत्यधिक प्रभावी और कब्ज के इलाज के लिए हल्के रेचक के रूप में भी कार्य करता है। दो, इसका उपयोग उच्च रक्त शर्करा के स्तर को कम करने और मधुमेह से संबंधित बीमारियों के इलाज के लिए किया जा सकता है। तीन, हल्के शामक गुण होते हैं और चिंता, अवसाद और अनिद्रा का इलाज करते हैं। चार, एक विरोधी भड़काऊ एजेंट के रूप में कार्य करता है और श्वसन संबंधी विकारों के इलाज में उपयोगी है। पाँच, इसका उपयोग गठिया और गठिया से जुड़े दर्द को दूर करने के लिए भी किया जा सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।